ओके तो सुरू करते हैं आज की सेसंन में कर रहे हैं कोस्चन जेनरल पार्ट का यह जूंत 2020 का पुछावा कोस्चन है यह ट्रिकी कोस्चन है ठीक है तो ट्रिकी कोस्चन क्या है यहाँ पर दिया वाए ठीक है तो आप देखेंगे कुछ इस्टेप चे रिगुलर पेंटागोन का सेफ बनेगा और हमने रिगुलर एन गौन के लिए कुछ फर्मूला यहाद है ठीक है मैं आपको रिकॉल कर दे रहा हूं वह फर्मूला क्या होता है sum of interior angles, angles of an, of a, of a regular n-gon, ठीक है sum of interior angles of a regular n-gon, इक है sum of interior angles of a regular n-gon, इक है होता है, n-2 into 180 degree, ठीक है, यहाँ पर कितना है, pentagon है, यहाँ पर दिया हाँ, pentagon है मतलब n is equal to 5, so sum कितना हो जाएगा, 5-2, 5-2, 180, यह हो जाएगा, 540 degree, ओके, so, यह sum of n गौन का, और सारे angles का equivalent है, so, एक एंगल का weightage कितना हो जाएगा, so, measure of one angle, कितना pentagon है, तो 540 कंपिया करेंगे, 5-2 divided कर देंगा, यह आजाएगा आपका, 108 degree, तो एक एंगल का निकल 108 degree, ओके, अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे, कि जब इस टाइप का हमें equal होंगे, तो हमें क्या करना होगा, इस 108 degree को 3 parts में डिवाइड कर देना होगा, that is, angle of, ABC क्या होजाएगा, 108 by 3, that is, कितना होजाएगा, 3, 3 और 36 degree, तो इसमें देख लिए जो भी 36 degree होगा, fourth option, so, fourth option true है, okay, thank you.